सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं और इंस्टाग्राम पर आप जब अपना नेम चेंज करने का ट्राई करते हैं तो आपको यहाँ पर White screen दिखाता है, आपको बार बार White screen दिखाता है, आप अपना नाम चेंज नहीं कर पाते अपने इंस्टाग्राम पर। तो आज की वीडियो आपके लिए है, यहाँ पर मैं बताऊँगा कैसे इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन होगा। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आपने बहुत बार ट्राई भी कर लिया होगा, जब भी आप नाम चेंज करने जाते हैं अपने इंस्टाग्राम का तो आप जो है यहाँ पर आपकी White screen आ जाती है आपके सामने, तो आप नेम चेंज नहीं कर पाते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करना होगा, मैं आपको बता देता हूँ। सो गाइस, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको इंस्टाग्राम को सर्च कर लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं इंस्टाग्राम आ चुका है। यहाँ से इंस्टाग्राम को आपको अपडेट कर लेना है। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर मेरा इंस्टाग्राम के सामने ओपन लिखा हुआ है। अगर आपको ओपन नहीं लिखा मिलेगा तो आपको अपडेट लिखा मिलेगा। अगर आपको अपडेट लिखा मिल जाए तो अपडेट ज़रूर कर लें, क्योंकि अगर आप अपडेट नहीं करेंगे तो मेक मे भी हो सकता है कि टेक्निकल इशू की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़े। तो मेक श्योर आप अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लें। तो अपडेट करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है देन उसके बाद आपको बैक आना है और सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर आपको ऐप्स देखने को मिलेगा, ऐप्स पर क्लिक करना है। देन उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स है, मैनेज ऐप्स पर क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपको सर्च बार देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको सर्च करना होगा इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम को यहाँ से ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको देखने को मिल रहा है स्टोरेज, स्टोरेज पर क्लिक करिए, नीचे आइए और सबसे पहले इसका क्लियर कैश कर दीजिए। सबसे पहले क्लियर कैश करिएगा और क्लियर कैश करने के बाद आपको चेक करना है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं हुई। अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है इससे तो आप उसका क्लियर ऑल डेटा कर दीजिएगा। अगर आप क्लियर ऑल डेटा करते हैं तो उससे पहले आप एक बात का ध्यान रखिएगा, अगर आपको आपके इंस्टाग्राम का पासवर्ड याद नहीं है तो आप लॉग आउट हो जाएंगे अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से। जब भी आप क्लियर डेटा करेंगे तो सबसे पहले तो अपने इंस्टाग्राम का अकाउंट का पासवर्ड पता करिएगा, तभी आप यहाँ से क्लियर डेटा करिएगा, तब आप लॉगिन कर पाएंगे। तो ये काम करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फाइनली आपको एक और काम करना है, किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। सपोज कर लीजिए मैंने ये क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। देन यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर आपको लिखना है इंस्टाग्राम ऑल्ट वर्जन APK, ये आपको लिखना होगा और सर्च कर लेना है। सबसे पहले एक वेबसाइट आपको देखने को मिल रही है, इस वेब-, वेबसाइट को यहाँ से ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे आपको बहुत सारे वर्जन्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर वन मंथ पुराना कोई भी आप वर्जन्स यहाँ से उठा सकते हैं। सपोज कर लीजिए मैं यहाँ पर उन्नीस अप्रैल का उठा लेता हूँ और यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको। इस पर डाउनलोड पर क्लिक करके इस वर्जन को आप डाउनलोड कर लीजिए। इसलिए क्योंकि आपको जो है यहाँ पर न्यू वर्जन वर्किंग में नहीं है तो आप जो है ओल्ड वर्जन जैसे ही इंस्टॉल करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आप इजीली नेम चेंज कर पाएंगे। क्योंकि कई बार जो है, अ, अ, अपडेट हुए वर्जन जो होते हैं उनमें, अ, टेक्निकल इशू हो जाता है, तो आप जो है मेक श्योर अपना ओल्ड वर्जन प्रॉपर से आपका वर्क करेगा, ओल्ड वर्जन को आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.